Hello my dear students, today we'll discuss about accounts of Non-Trading Institutions, गैर व्यापारिक संस्थाओं के खाते। इन संस्थाओं में हम religious institutions, hospitals, clubs, libraries, schools, colleges, orphanages, इन सभी को शामिल करते हैं। इन सब का उद्देश्य लाभ कमाना न होकर अपने सदस्यों की तथा समाज की सेवा करना होता है। ये संस्थाएं लाभ कमाना अपना उद्देश्य नहीं रखती हैं, इसलिए इन संस्थाओं को हम Non-Profit Institutions के नाम से भी जानते हैं, यानी कि गैर लाभकारी संस्थाएं। तो ये संस्थाएं जिस प्रकार से ट्रेडिंग इंस्टीट्यूशंस अपने खाते बनाती हैं, ठीक उसी प्रकार से ये संस्थाएं भी अपने खाते बनाती हैं। वर्ष के अंत में ये संस्थाएं अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को चेक करना चाहती हैं और जो कैश बुक ये तैयार करती हैं, कैश बुक के आधार पर और जो दूसरी इंफॉर्मेशन होती हैं उनके आधार पर ये अपने फाइनल अकाउंट्स तैयार करती हैं। ये अपने फाइनल अकाउंट्स में Receipts and Payments Account बनाती हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाती हैं और बैलेंस शीट बनाती हैं। First of all we will discuss about receipt and payment account. जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है, इस खाते में सभी रसीट्स को, सभी प्राप्तियों को डेबिट साइड में लिखा जाता है और सभी भुगतानों को इसके क्रेडिट साइड में लिखा जाता है। यह खाता वर्ष के अंत में तैयार किया जाता है। वास्तव में यह खाता कैश बुक की एक समरी के रूप में होता है। This account is the summarised form of cash book prepared during the year. अब हम इसकी एक डेफिनेशन जो विलियम पिकल्स के द्वारा दी गई है, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। Receipts and Payments Account is nothing more than a summary of cash book. ये बिल्कुल स्पष्ट लिख दिया है विलियम पिकल्स ने कि Receipts and Payments Account is nothing more than a summary of cash book. तो कैश बुक की एक समरी होती है ये। During the year cash book में बहुत सारी ट्रांजैक्शंस लिखी जाती हैं और उन्हीं ट्रांजैक्शंस को हम सूटेबल हेडिंग्स के माध्यम से Receipts and Payment Account में लिखते हैं। जैसे इस डेफिनेशन में आगे लिखा भी गया है, over a certain period analysed and classified under suitable headings. It is the form of account most commonly adopted by the treasurers of societies, clubs, associations, etc. when preparing the results of year's working. तो वर्ष के दौरान जो भी कार्य किया जाता है उस कार्य के परिणामों को प्रस्तुत करने के लिए receipt and payment account in Non-Trading Institutions के द्वारा तैयार किया जाता है। तो ये थी डेफिनेशन विलियम पिकल्स के अनुसार। और अब हम इस डेफिनेशन के आधार पर Receipts and Payments Account की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, यानी कि इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर दिया गया है रूल्स ऑफ रियल अकाउंट, वास्तविक खाते के नियम। तो Receipts and Payments Account पर वास्तविक खाते के नियम लागू होते हैं, क्योंकि Receipts and Payment Account को हम रियल अकाउंट मानते हैं, इसीलिए जो रियल अकाउंट का नियम है debit what comes in and credit what goes out, यही नियम इस खाते में ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हुए हम ध्यान में रखते हैं। और इसी नियम के आधार पर जितनी भी प्राप्तियां हैं, जितनी भी रसीट्स हैं, उनको हम डेबिट करते हैं और जितने भी भुगतान हैं, जितने भी पेमेंट्स हैं, उनको हम क्रेडिट करते हैं, तो क्रेडिट साइड में उनको रिकॉर्ड करते हैं। तो ये था फर्स्ट पॉइंट। और जो सेकंड पॉइंट है ओपनिंग बैलेंस, प्रारंभिक शेष। इस खाते में वर्ष के प्रारंभ में जो कैश का बैलेंस है और जो बैंक का बैलेंस है उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। कैश का बैलेंस जो ओपनिंग बैलेंस होता है वो हमेशा ही डेबिट साइड में लिखा जाता है, जबकि बैंक बैलेंस है वो हमारा डेबिट साइड में भी आ सकता है और क्रेडिट साइड में भी आ सकता है। यदि बैंक ओवरड्राफ्ट है तो ओपनिंग बैलेंस को हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे। यदि बैंक में हमारे पैसे जमा है, डिपॉजिट है, बैंक शेष अनुकूल है, हमारे फेवर में है, तो उसको हम डेबिट साइड में लिखेंगे। तो ये हमने विशेष तौर से इसमें ध्यान रखना होता है। तो कैश इन हैंड का बैलेंस हमेशा ही डेबिट बैलेंस होता है, जबकि बैंक का बैलेंस डेबिट या क्रेडिट दोनों में से कोई भी हो सकता है। और थर्ड पॉइंट है recording of cash transactions only, केवल नकद व्यवहारों का लेखा। इस खाते में केवल नकद व्यवहारों का लेखा किया जाता है। जैसे डेप्रिसिएशन की हमारी जो आइटम होती है इसमें कैश की पेमेंट नहीं होती, इसलिए डेप्रिसिएशन की आइटम को Receipts and Payments Account में नहीं लिखा जाता है। ठीक इसी प्रकार से अक्रूड इनकम्स हैं उनको भी यहाँ पर हम नहीं लिखते हैं, और जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस होते हैं उनको भी यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। और जो फोर्थ पॉइंट है रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल रसीट्स, सभी प्राप्तियों का लेखा। इस खाते के डेबिट में सभी प्राप्तियों को, सभी रसीट्स को दिखाया जाता है, चाहे वो रसीट्स कैपिटल नेचर की हो या फिर रिवेन्यू नेचर की, चाहे उसका संबंध प्रीवियस ईयर से हो या करंट ईयर से हो या नेक्स्ट ईयर से, तो सभी रसीट्स को हम यहाँ पर डेबिट साइड में शो करते हैं। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर सब्सक्रिप्शंस का, जो सब्सक्रिप्शंस का मतलब चंदे, तो चंदे हमारे जो करंट ईयर के हैं उनको हम यहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं डेबिट साइड में। प्रीवियस ईयर का कोई चंदा सब्सक्रिप्शन हमारा रहता है किसी मेंबर का, तो वो अब मिलता है हमारे को करंट ईयर में, उसको भी हम यहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं। ठीक इसी प्रकार से नेक्स्ट ईयर का कोई एडवांस में सब्सक्रिप्शन हमारे को मिल गया है, उसको भी हम यहाँ पर करंट ईयर में Receipts and Payments Account में रिकॉर्ड करते हैं। तो प्रीवियस ईयर, करंट ईयर और नेक्स्ट ईयर के संबंध में कोई भी हमारी प्राप्ति है, चाहे वो रिवेन्यू टाइप की हो चाहे वो कैपिटल टाइप की हो, सभी को यहाँ पर डेबिट साइड में हम लिखते हैं। और जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल पेमेंट्स, सभी भुगतानों का लेखा। Receipts and Payments Account के क्रेडिट साइड में सभी पेमेंट्स को लिखा जाता है, सभी भुगतानों को यहाँ पर लिखा जाता है, चाहे वो भुगतान पूंजीगत प्रकृति का हो यानी कि कैपिटल नेचर का हो या रिवेन्यू नेचर का हो, आयगत प्रकृति का हो, और चाहे उस पेमेंट का संबंध हमारा करंट ईयर से हो, नेक्स्ट ईयर से हो या प्रीवियस ईयर से हो, सभी पेमेंट्स को यहाँ पर हम क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं, यहाँ पर उनको हम लिखते हैं। और ठीक इसी प्रकार से जो नेक्स्ट पॉइंट है, सिक्स्थ पॉइंट, क्लोजिंग बैलेंस, अंतिम शेष। तो Receipts and Payment Account की सभी आइटम्स लिखने के उपरांत हम जो है डेबिट साइड का और क्रेडिट साइड का जोड़ कर कर देखते हैं कि जो हमारा बैलेंस है वो कितने रुपए का बैलेंस इसमें आता है। यदि लेन देन बैंक के द्वारा किए जाते हैं और क्रेडिट साइड का जोड़ डेबिट साइड के जोड़ से अधिक है तो इसका मतलब ये है कि बैंक ओवरड्राफ्ट वहां पर हम शो करेंगे, जबकि कैश इन हैंड हमेशा ही डेबिट बैलेंस शो करेगा। ये हमने विशेष तौर से ध्यान रखना होता है। और जो सेवंथ पॉइंट है that is information for preparing income and expenditure account and balance sheet, आय एवं व्यय तथा स्थिति विवरण तैयार करने के लिए जानकारी। तो जब हम अंत में इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं, बैलेंस शीट बनाते हैं, तो उसके संबंध में बहुत सारी जानकारी हमारे को Receipts and Payment Account से मिलती हैं, जैसे Receipts and Payment Account का क्लोजिंग बैलेंस। तो ये थी characteristics of Receipts and Payment Account. और अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट जो डिस्कस करेंगे वो है differences between Receipts and Payment Account and cash book. तो प्राप्ति एवं भुगतान खाते और रोकड़ बही में अंतर। जैसा कि मैंने पहले बताया कि जो कैश बुक है, कैश बुक का समरी हम तैयार करें तो वो Receipts and Payment Account बन जाता है, क्योंकि कैश बुक में प्रत्येक जो है आइटम डेट वाइज लिखी जाती है, डिटेल से लिखी जाती है, जबकि उसकी समरी हम तैयार करते हैं तो Receipts and Payment Account हमारा बनकर तैयार हो जाता है। तो इसी आधार पर हम देखेंगे तो इसमें क्या-क्या डिफरेंस हैं। सबसे पहला डिफरेंस यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑर्गेनाइजेशंस, संस्थाएं। जो Receipts and Payment Account है यह Non-Trading Institutions के द्वारा तैयार किया जाता है, जबकि जो कैश बुक है वो ट्रेडिंग इंस्टीट्यूशंस के द्वारा तैयार की जाती है, यानी कि व्यापारिक संस्थाओं के द्वारा तैयार की जाती है। जो सेकंड पॉइंट है डेट वाइज, तिथि के अनुसार। Receipts and Payment Account में जो ट्रांजैक्शंस लिखी जाती हैं वो डेट के अनुसार नहीं लिखी जाती, बल्कि हेडिंग वाइज लिखी जाती हैं, जबकि कैश बुक में जो ट्रांजैक्शंस लिखी जाती हैं, चाहे वो रसीट्स की आइटम्स हैं चाहे पेमेंट्स की आइटम्स हैं, वो डेट वाइज लिखी जाती हैं, तिथि के अनुसार लिखी जाती हैं। ये हमारा दूसरा डिफरेंस है। और जो थर्ड डिफरेंस है that is items, मदें। जैसा कि मैंने पहले बताया, Receipts and Payments Account में सभी आइटम्स को प्रॉपर हेडिंग्स के अंतर्गत लिखा जाता है, जबकि कैश बुक में जो आइटम्स लिखी जाती हैं वो डेट वाइज लिखी जाती हैं, इसलिए कोई भी एक आइटम है वो बार-बार रिपीट होती रहती है, बार-बार लिखी जाती है। जैसे सब्सक्रिप्शंस की आइटम है तो जैसे जैसे डेट वाइज सब्सक्रिप्शन आएगा तो उसको हम रिकॉर्ड करते रहते हैं, जबकि Receipts and payment account में सब्सक्रिप्शंस का हेडिंग डालकर पूरे साल में जो सब्सक्रिप्शन की आइटम्स हमारी हैं उन सब का टोटल करके तो वहां पर इकट्ठा लिख दिया जाता है। और जो नेक्स्ट पॉइंट है फिक्स डेट, निश्चित तिथि। Receipts and Payments Account वर्ष में किसी निश्चित तिथि को, फिक्स डेट को तैयार किया जाता है, जबकि जो कैश बुक है वो डेली बेसिस पर तैयार होती है। नेक्स्ट पॉइंट है बेस, आधार। Receipts and Payments Account रोकड़ बही के आधार पर तैयार किया जाता है, जबकि जो कैश बुक होती है वो संस्था में हुए नकद लेन देनों के आधार पर तैयार की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है ledger folio column. Receipts and Payments Account में लेजर फोलियो कॉलम नहीं बनाया जाता है, जबकि कैश बुक में लेजर फोलियो कॉलम को बनाया जाता है। Part of double entry system, दोहरा लेखा प्रणाली का भाग। Receipts and Payments Account double entry system का हिस्सा नहीं होता है, जबकि जो कैश बुक है वो डबल एंट्री सिस्टम का हिस्सा होती है। और जो नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है debit and credit side. Receipts and Payments Account में डेबिट एंड क्रेडिट साइड नहीं होती है। इसमें एक साइड में रसीट्स को लिखा जाता है और दूसरी साइड में पेमेंट्स को लिखा जाता है, जबकि कैश बुक में डेबिट और क्रेडिट साइड होती है। तो ये था difference Receipts and Payments Account और कैश बुक में। अब हम Receipts and Payments Account के फॉर्मेट के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। इसके लेफ्ट हैंड साइड में आप देख रहे हैं रसीट्स साइड है, तो रसीट्स साइड में सभी प्राप्तियां जो होती हैं उनको रिकॉर्ड किया जाता है और जो कैश इन हैंड है उसको लिखते हैं, कैश एट बैंक है तो उसको लिखते हैं। तो ये रसीट साइड है। राइट हैंड साइड में आप पेमेंट्स साइड देख रहे हैं, तो इसमें सभी पेमेंट्स को रिकॉर्ड किया जाता है और जो क्लोजिंग बैलेंस है कैश इन हैंड का उसको हम लिखते हैं। और यदि हमारे पास बैंक में पैसे डिपॉजिट हैं, जमा है पैसा, तो उसका क्लोजिंग बैलेंस भी यहीं पर लिखा जाता है। अगर ओवरड्राफ्ट है तो वो बैलेंस जो है रसीट साइड में क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पर आता है। तो रसीट्स में आप देख रहे हैं सबसे पहले लिखा है to balance BD, cash in hand and cash at bank. फिर जो है लिखा है टू सब्सक्रिप्शंस, फिर है टू एंट्रेंस फीस, जो मेंबर्स आते हैं तो एंट्रेंस फीस उनको देनी होती है। टू लाइफ मेंबरशिप फीस, कुछ मेंबर्स जो है पूरी लाइफ के लिए मेंबर बन जाते हैं तो लाइफ मेंबरशिप फीस देते हैं। टू डोनेशंस, तो डोनेशंस आता है वो यहाँ पर हम लिखते हैं। टू सेल ऑफ फर्नीचर, कई बार पुराना फर्नीचर जो होता है तो उसको ये संस्थाएं सेल कर देती हैं। और फिर टू इंटरेस्ट की आइटम यहाँ पर आप देख रहे हैं, कई बार बैंक में पैसा जमा होता है तो थोड़ा बहुत इंटरेस्ट उसके ऊपर मिल जाता है तो वो यहाँ पर लिखा जाता है। टू रेंट, अगर इनके पास रेंट की इनकम आती है तो उसको यहाँ पर रिकॉर्ड करती हैं। To sale of old newspapers, normally इन संस्थाओं के पास न्यूज़पेपर्स आते हैं तो उनको जो है सेल कर दिया जाता है, तो कुछ इनकम यहाँ पर हम उसकी रिकॉर्ड करते हैं। और फिर पेमेंट साइड में आप देख रहे हैं कुछ परचेजेज, कुछ परचेज किया तो उसके लिए पेमेंट होती है तो उसकी एंट्री यहाँ पर की है बाय परचेजेज। बाय रेंट, अगर कोई रेंट की पेमेंट है तो यहाँ पर लिखते हैं बाय सैलरीज, एम्प्लॉयज को सैलरी दी जाती है उसकी रिकॉर्डिंग ऐसे की जाती है। बाय ऑनरेरियम, तो ऑनरेरियम दिया जाता है। कई बार ये संस्थाएं फ्री आई कैंप लगाती हैं, डॉक्टर्स को वहाँ पर कॉल करती हैं, उसके मान सम्मान स्वरूप कुछ ऑनरेरियम की पेमेंट यहाँ पर की जाती है। और इसी प्रकार से प्रिंटिंग और स्टेशनरी के खर्चे यहाँ पर लिखे जाते हैं, by printing and stationery, by purchases of utensils, कुछ बर्तन वगैरह कई बार ये खरीदती हैं संस्थाएं तो उनको यहाँ पर रिकॉर्ड करती हैं। By miscellaneous expenses, miscellaneous expenses कोई भी हैं तो उनको यहाँ पर लिखा जाता है। बाय बैलेंस सीडी, तो क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पर है, तो कई बार क्वेश्चन में दिया नहीं होता क्लोजिंग बैलेंस, तो हम ये अकाउंट तैयार करके यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस हम जो है फाइंड आउट करते हैं। कैश इन हैंड का बैलेंस इसके सामने लिखते हैं और कैश एट बैंक यानी कि बैंक में पैसे डिपॉजिट हैं तो उसका बैलेंस यहाँ पर हम लिखते हैं और फिर इसका टोटल हम ऐसे दोनों साइड का करते हैं। तो ये हमारा फॉर्मेट है Receipts and Payments Account का। और अब हम एक छोटे एग्जाम्पल के माध्यम से ये देखेंगे कि किस प्रकार से Receipts and Payments Account को तैयार किया जाता है। तो एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, prepare Receipts and Payments Account for the year ended 31 March 2017 from the following information. तो एक्सपेंडिचर और इनकम यहाँ पर दी हुई है, आप देख रहे हैं। एक्सपेंडिचर में टू सैलरीज लिखा है 9600, to rent and taxes 2400, to advertisement 1500, to printing and stationery 1800, to depreciation rupees 200, to excess of income over expenditure. क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं फॉर्मेट, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की आइटम्स हैं। तो नेक्स्ट आइटम आप देख रहे हैं to excess of income over expenditure rupees 9000। और फिर इनकम साइड में आप देखें बाय सब्सक्रिप्शंस लिखा है rupees 20,000, by donation rupees 4,000, by sale of old newspapers rupees 500। तो इस प्रकार से टोटल किया गया है 24,500। तो इसमें जो दो आइटम मुख्य रूप से आप देख रहे हैं, एक तो डेप्रिसिएशन की आइटम है। डेप्रिसिएशन एक ऐसा खर्चा है कि इसमें पेमेंट कैश में नहीं होती है। इस आइटम को हम जब Receipts and Payments Account बनाएंगे तो इस आइटम को हम उसमें रिकॉर्ड नहीं करेंगे। और फिर हम देखते हैं एक्सेस ऑफ इनकम और एक्सपेंडिचर रुपीज 9,000, तो ये भी एक सरप्लस की आइटम है रुपीज 9,000, इसको भी हम Receipts and Payments Account में नहीं लिखते हैं। और नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन भी दी है, opening balance of cash as on 1 April 2016 was rupees 800। तो 800 रुपये का ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर दिया गया है, तो इसको भी हमने ध्यान में रखना है। तो इस क्वेश्चन को हम जो है अभी सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए, इसमें जो हेडिंग हमने लिखा है Receipts and Payments Account for the year ending 31 March 2017। सबसे पहले हम जो है रसीट्स साइड में ओपनिंग बैलेंस लिखते होते हैं, to balance BD rupees 800।
जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में दिया था वो हमने यहाँ पर रिकॉर्ड किया है। फिर जो रसीट साइड में हम लिखेंगे टू सब्सक्रिप्शंस रुपीज़ ट्वेंटी थाउजेंड वहाँ पर लिखा था, वही आइटम हमने यहाँ लिखी है। To donations rupees four thousand, to sale of old newspapers rupees five hundred. तो ये सभी रसीट्स की आइटम हमने यहाँ रसीट साइड में रिकॉर्ड की है। और ठीक इसी प्रकार से पेमेंट्स साइड में पेमेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे। बाय सैलरीज यहाँ पर लिखा है rupees nine thousand six hundred, by rent and taxes rupees two thousand four hundred, by advertisement rupees one thousand five hundred, by printing and stationery rupees one thousand eight hundred. और फिर हम दोनों साइड का जोड़ करके देखेंगे कि इसका डेबिट बैलेंस है कि क्रेडिट बैलेंस है, क्योंकि इसमें कैश इन हैंड कैश का बैलेंस यहाँ पर दिया गया था, इसलिए इसका डेबिट बैलेंस ही आएगा। इसलिए डेबिट साइड का जोड़ हमने यहाँ पर कर दिया है रुपीज़ twenty five thousand three hundred. और फिर बैलेंसिंग फिगर के रूप में ये क्लोजिंग बैलेंस हमने यहाँ फाइंड आउट किया है by balance C D as on thirty first March two thousand seventeen, that is rupees ten thousand. और इस प्रकार से टोटल हो गया रुपीज़ twenty five thousand three hundred. तो इस प्रकार से हम आसानी से Receipts and Payments Account तैयार कर सकते हैं। Dear Students, इस आशा और उम्मीद के साथ कि आपको आज का लेक्चर पूर्णतया समझ में आ गया है। फिर भी आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में वहाँ पर अपना कमेंट डाल सकते हैं, तो आपके कमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। और इस लेक्चर से संबंधित जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ से बनते हैं वो आप देख रहे हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस जो बनते हैं कि what is Receipts and Payments Account, what are the main features of Receipts and Payments Account. ये पहले कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी कुरुक्षेत्र में भी क्वेश्चन आया है। ठीक इसी प्रकार से डिफरेंस का क्वेश्चन भी आ सकता है। Differentiate Receipts and Payments Account and cash book, explain various features of Receipts and Payments Account. तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है। ये भी सीडीएलयू में दिसंबर 2011 में यहाँ पर देखने को मिला। और अंत में आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट कि आप Dr. Ramesh Arya के नाम से इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस अवश्य करें ताकि सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और एक बात का ध्यान रखें, इस वीडियो को अपने मित्र दोस्तों में अवश्य शेयर करें ताकि आपके साथ-साथ आपके मित्र दोस्तों का भी इससे फायदा हो सके। Thank you, thank you very much for watching the video.